Hello everyone, welcome to our channel PSTET Preparation. तो चलिए कंटिन्यू करते हैं हमारे मैथ के नेक्स्ट लेक्चर को। और जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है number system, जैसे कि मैंने आपको कहा था आपके सम भी साथ साथ सॉल्व होते रहेंगे। तो पहले हम डिस्कस करेंगे आज कुछ रूल्स को, कुछ डिविजिबिलिटी रूल्स को। ये रूल्स हमारे लिए बहुत यूजफुल रहने वाले हैं कि इनको कैसे यूज करना है। इन रूल्स को यूज करके हम हमारा जो टाइम है वो बहुत सेव कर सकते हैं। एग्जाम में हम जो क्वेश्चंस हैं उनको बड़ी ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। ये बेसिक से रूल्स हैं, मे बी आप सबको इनके बारे में अच्छे से क्लियर होगा भी। तो चलिए स्टार्टिंग करते हैं हमारे रूल्स के साथ। तो आज हम सबसे पहले तो करने वाले हैं कुछ रूल्स करेंगे काउंटिंग नंबर्स के ऊपर। Some rules on counting numbers. ये 5 रूल्स हैं जो काउंटिंग नंबर्स के लिए हैं। जैसे अगर आपसे कहा जाए कि फर्स्ट 20 नंबर्स का सम फाइंड करो, तो हम उसके कैसे, अब ऐसा नहीं है कि हम पहले 20 नंबर्स को लिखेंगे फिर उनके एक एक का ऐड करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। हम जस्ट एक फॉर्मूला होता है उसको अप्लाई करेंगे और हमारे पास आंसर आ जाएगा। ठीक है, जैसे हमारा जो फर्स्ट वन है ये हमारे पास है sum of first n natural numbers. अब यहाँ पे इस बात का ध्यान रखना है कि नेचुरल नंबर्स की बात की गई है। तो अगर हमें कहा गया है कि पहले एन नेचुरल नंबर्स का सम फाइंड करो, अब एन की वैल्यू कोई भी हो सकती है, 50 हो सकती है, 20 हो सकती है, 100 हो सकती है, कोई भी हो सकती है। उसके लिए हम क्या अप्लाई करेंगे, n n plus 1 divide by 2। Clear? अगर हमें दिया हुआ है, फॉर एग्जाम्पल यहीं पे हम सॉल्व करके अगर देखें, अगर मुझे कहा गया है कि पहले 20 नंबर्स हैं उनका सम फाइंड करो। अब पहले 20 नंबर कौन से हैं, 1 2 3 4 5 अप टू सो 20 तक हमारे पास जो ये नंबर्स होने वाले हैं। तो इन 20 नंबर्स का सम हम ऐड करके करेंगे तो हमारा बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो हम इस फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे तो क्या आने वाला है, सबसे पहले एन की वैल्यू क्या है, 20 इंटू 20 प्लस 1, इजी। और डिवाइड किसके साथ करना है, 2 के साथ। अब 2 को जब हम 20 के साथ कैंसिल करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 10, और हमारे पास आंसर क्या रहने वाला है 10 मल्टीप्लाई 21, इन दोनों का एडिशन, तो 210 is our answer. अगर आप चाहे तो पहले 20 नंबर्स को ऐड करके भी देख सकते हैं, यही आपका आंसर रहने वाला है। कुछ और सम अगर हम सॉल्व करें, अगर बात करें, अगर हमसे कहा जाए कि find the sum of numbers from 11 to 20। अब यहाँ पे हम क्या करें, हमें तो 11 to 20 find करनी है, बट हमें तो फर्स्ट एंड नेचुरल नंबर की बात कही गई है, मतलब अगर स्टार्टिंग से गिवन होंगे तभी हम वो फॉर्मूला अप्लाई कर सकेंगे। तो हमें ये तो क्लियर है कि अगर हम 1 से 20, 11 से 20 तक की बात करें, मतलब 1 + 2 अप टू सो ऑन 20। अगर पहले इन सभी नंबर्स का हमने अभी अभी सॉल्व किया, क्या था, n which is 20, n plus 1 which is 20 plus 1, और डिवाइड किसके साथ किया था हमने, 2 के साथ। अब ये दोनों मल्टीप्लाई में है, इसका मतलब मैं इसको कैंसिल कर सकती हूँ। अभी हमने इजीली सॉल्व किया तो हमारे पास आंसर क्या आया था, 210 आया था। क्लियर। बट ये तो हमारे पास पहले 20 नंबर्स हो गए, मतलब जो पहले के 10 नंबर्स हैं 1 to 10 वो भी इसमें इंक्लूडेड है, पर हमें चाहिए सिर्फ कितने, 11 to 20, मतलब 11 plus 12 up to so on plus 20 तक चाहिए। क्लियर। तो हम इसमें से क्या कर सकते हैं, जो पहले 10 नंबर्स हैं हम उनका क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो हमारे पास जो आंसर रह जाएगा वो हमारा क्या होगा, रिक्वायर्ड आंसर होगा। जैसे पहले 10 नंबर्स जो हमें नहीं चाहिए हमारे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, उसको हम क्या कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। इनके अगर हम सो फाइंड करें तो कैसे होगा, एन की वैल्यू हमारे पास 10 है, क्योंकि हमें कितने नंबर्स फाइंड करने हैं, 10 नंबर्स फाइंड करने हैं, into 10 plus 1 divide by 2। अब ये दोनों मल्टीप्लाई में है तो मैं इसको कैंसिल कर सकती हूँ, ये आ जाएगा 5, तो मेरे पास क्या आ जाएगा 5 मल्टीप्लाई 11, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके हमारे पास क्या रहने वाला है, 55। और जब पहले 10 नंबर्स का ऐड 55 है, पहले 20 नंबर्स का ऐड 210 है, तो पीछे के 10 नंबर्स का ऐड क्या होगा, इन दोनों को क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा 5, और 20 माइनस 5 कितना आ जाएगा 50, मतलब 155, ये हमारा आंसर होगा। क्लियर। यहाँ पे आपको देखने में बहुत लेंथी लग रहा है, बट अगर आपको एग्जाम में ये मेथड यूज करोगे तो आपका टाइम बहुत सेव होगा, क्योंकि जैसे जैसे आप इन सम्स की प्रैक्टिस करते जाओगे आपका जो मेथड है वो अच्छे से आपको विदाउट कोई डाउट के आपके अच्छे से क्लियर हो जाएंगे सम, और मैथ में जो आपका एग्जाम में जो आपका सेक्शन होगा उसमें आप बड़ी जल्दी से क्वेश्चन को सॉल्व कर दोगे। क्लियर। तो इन सब चीजों में जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया है कि मैथ में प्रैक्टिस की जरूरत होती है। तो नेक्स्ट अगर हम सेकेंड रूल की तरफ देखें तो हमारा जो सेकेंड रूल है वो कौन सा है, अगर हमें कहा गया हो कि sum of n odd numbers की बात की जाए कि हमें ऑड नंबर्स का फाइंड करना है, और ऑड नंबर्स क्या होते हैं हम सबको क्लियर है, जैसे 1 3 5 7, ये सारे नंबर्स क्या होते हैं, ऑड नंबर्स होते हैं। तो इनके लिए हम क्या यूज करेंगे, which is n square, simple n square. जितने नंबर्स हमें गिवन है उतने नंबर्स का उसी नंबर का क्या कर देना है, स्क्वायर कर देना है।
अगर मुझसे कहा गया हो कि पहले 10 और नंबर्स का फाइंड करके बताओ मुझे कि सम क्या आएगा, पहले 10 और नंबर्स का स्क्वायर, मतलब 10 का स्क्वायर कर देंगे और हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, 100 आ जाएगा। इजी। अगर मुझसे कहा, बिल्कुल सेकंड टाइप का एक और सम लेके चलते हैं, जैसे अभी अभी हमने डिस्कस किया था। अगर मुझसे कहा गया हो कि find the sum of 1 + 11 + 13 up to so on 29। अब ये चीज हमें क्लियर है कि ये नंबर 30 तक के हैं, ठीक है। 30 पहले हम क्या करेंगे, 1 to 30 जितने भी ऑड नंबर्स हैं, कितने ऑड नंबर्स होंगे, 15। I hope इसमें आपको कोई डाउट नहीं होता, क्योंकि जो नंबर्स होते हैं उनका हाफ इवन नंबर्स होते हैं। जैसे मेरे पास 100 है, 100 में जो 50 है वो इवन नंबर्स होंगे और जो अनदर 50 नंबर्स हैं वो मेरे पास ऑड होंगे। अब यहाँ पे मैं लेट कर लेती हूँ कि फर्स्ट 30 नंबर्स, पहले 30 नंबर्स हैं, उनमें से जो 15 उनका हाफ है वो क्या होगा, मेरे पास इवन नंबर्स होंगे, और जो हाफ रह गया वो क्या होंगे, ऑड नंबर्स होंगे। क्लियर। तो मेरे पास 1 से लेके 30 तक कितने ऑड नंबर्स हैं, 15, मतलब 30 का हाफ। 15 की अगर हम बात करें तो 15 का स्क्वायर कितना आ जाएगा, 225। मैंने इतनी जल्दी इसका स्क्वायर कैसे किया, बिल्कुल जो स्क्वायर वाला विधि हमने सीखा था उसको अप्लाई किया। 5 का स्क्वायर 25 और 1 × 2 2 आ जाएगा। अगर आपको 15 का स्क्वायर नहीं भी याद तो आप उसको यूज करेंगे। आफ्टर that अगर हम बात करें कि हमने फर्स्ट 30 का फाइंड नहीं करना था, हमने 9 to 29 find करना था। अब 9 से पहले जो भी 1 से लेके 9 तक और नंबर्स हैं वो कौन से हैं, 1, 3, 5 और 7। इनके बाद हमारे जो नंबर्स हैं वो शुरू हो जाएंगे। क्लियर। तो ये कितने नंबर्स हैं, 4, और 4 का स्क्वायर क्या होता है, 16। मतलब अगर मैं इसमें से 16 को माइनस कर दूं तो हमारा क्या आ जाएगा आंसर। तो इनको जब हम माइनस करेंगे तो मेरा आंसर क्या रहने वाला है, 209। क्लियर। अगर आपको क्लियर नहीं हुआ तो दोबारा रिपीट करते हैं। अगर हमें नंबर्स गिवन हो तो पहले तो हमें लास्ट नंबर चेक करना है, 29 है, मतलब 30 तक के जो नंबर्स हैं उनको फाइंड करना है। 1 to 30 हम ओवरऑल जितने भी और नंबर्स हैं उनका ऐड फाइंड कर लेंगे, which is very easy. तो अगर हमें 1 to 30 की बात कही है तो उसमें 15 और नंबर होंगे, क्योंकि हाफ और नंबर्स होते हैं, और 15 का स्क्वायर 225 रहने वाला है। अब इसमें से कुछ नंबर्स एक्स्ट्रा हैं। कौन से नंबर, हमें 1 to 30 find किया है, मतलब 9 से पहले और 1 के बाद जितने भी नंबर्स हैं वो एक्स्ट्रा हैं, 1, 3, 5 और 7। ये कितने नंबर्स हैं, 4, और 4 का स्क्वायर 16, मतलब जो एक्स्ट्रा है उनको हम क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, और this is our answer. Clear. तो चलिए थर्ड रूल को करते हैं जो कि हमारे इवन नंबर्स के लिए है। थर्ड रूल क्या है, sum of first n even नंबर्स। अगर हम सम करेंगे फर्स्ट n even numbers का, तो हम कौन सा अप्लाई करेंगे, n into n plus 1। देखिए जो हमने फर्स्ट किया था sum of n natural number, उसमें हमने 2 के साथ डिवाइड किया था और यहाँ पे हम 2 के साथ डिवाइड नहीं करने वाले, यहाँ पे ओनली क्या रह जाएगा, n into n plus 1। अब इन्होंने अगर मुझसे कहा हो कि फाइंड करो 1 से लेके 51 एंड 50, इनके बीच जितने भी इवन नंबर हैं सबका सम करो, तो हमें पता है कि 1 से लेके 50 तक जो इवन नंबर होंगे वो कितने होंगे, 25 होंगे काउंटिंग में। कैसे, क्योंकि 50 है और 50 का हाफ क्या होता है, 25। 25 मेरे पास क्या होंगे, इवन नंबर होंगे, और 25 ही मेरे पास क्या होंगे, ऑड नंबर होंगे। क्लियर। तो इसको हम ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि 50 का जो हाफ है वो हमारे पास counting of the even number होगा। तो अब हमारे पास इवन नंबर कितने हैं, 25। हमने सबका ऐड फाइंड करना है, तो कैसे करेंगे, दिस इसको अप्लाई करके 25 25 प्लस 1। अब ये क्या बन गया, 25 मल्टीप्लाई 60 26। क्लियर, 25 मल्टीप्लाई 26। और जब हम इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा, 650। इजी। अब इसमें भी बिल्कुल उसी वे से करते हैं जैसे हमने अगर स्टार्टिंग के नंबर्स ना गिवन हो, बीच में से कुछ पेयर उठा के दिया हुआ हो, जैसे नेक्स्ट पेज पे करेंगे 12 40 अप टू सोन 30। अब यहाँ पे भी यही बात की गई है कि 12 से लेके 30 तक के फाइंड करते हैं, तो हम पहले क्या करेंगे, सारे नंबर्स का फाइंड कर लेंगे, मतलब स्टार्टिंग से लेके 2 से लेके 30 तक का हम फाइंड कर लेंगे। अब 2 से 30 तक का फाइंड करेंगे, मतलब जो n है वो कितना होगा, 30 का हाफ क्या होता है, 15, मतलब जो n की वैल्यू है वो क्या होगी, 15 होगी। क्लियर, क्योंकि स्टार्टिंग में अगर हम 30 नंबर्स की बात करें तो हाफ नंबर्स कितने हो गए, 15 हो गए, 30/2 इसको ऐसे कह सकते हैं। तो 15 हमारे पास इवन नंबर है और हमने उनका जो ऐड है वो फाइंड करना है, तो हमारे पास क्या आने वाला है, 15 मल्टीप्लाई 15 प्लस 1, मतलब 15 मल्टीप्लाई 16। अब जब इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कौन सा आंसर आएगा, 15 को 16 के साथ मल्टीप्लाई 30, 11 और 3 14, 1 2, मतलब 240। क्लियर। आफ्टर that हम क्या करेंगे, हमें जिस नंबर की जरूरत नहीं है उन नंबर्स को फाइंड करके उसको क्या कर दिया जाएगा, सब्ट्रैक्ट कर दिया जाएगा। अब हमें फर्स्ट जितने भी कौन कौन से नंबर हैं, 2 4, 6, 8, 10। इन नंबर की हमें जरूरत नहीं है, इनके बारे में हमसे पूछा नहीं गया, हमें ओनली 12 to 30 find करना है, राइट। तो ये नंबर्स जो है इनका पहले हम फाइंड करेंगे। जैसे 5 नंबर्स हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 5 मल्टीप्लाई 5 प्लस 1 6, 5 प्लस 1 6 मतलब 30। अब इसमें से माइनस क्या हो जाएगा, 30, तो हमारे पास क्या आने वाला है, 210, which is our answer. Clear. अब 12 to 30 इतना लंबा ऐड करने से अच्छा है आप फटाफट पहले ऑल ओवर जितने भी हमारे पास नंबर्स गिवन है उनका हाफ करके हमें पता चल जाएगा कि numbers of even numbers की जो काउंटिंग है वो इतनी है, उसको हम फाइंड आउट कर लेंगे। आफ्टर that हमें जितना पूछा गया है सिर्फ उसको फाइंड करने के लिए जो एक्स्ट्रा नंबर्स हैं उनको फाइंड करके माइनस कर देंगे। जब आप इसके सम करोगे, एग्जाम्पल्स करोगे तो आपको अच्छे से डाउट क्लियर हो जाएंगे, वो भी डिटेल में करेंगे हम। इसका जो फोर्थ रूल है, रूल नंबर 4, हमने अभी तक किया नेचुरल नंबर को कैसे फाइंड करना है। First n natural number given हो, इवन नंबर्स गिवन हो और नंबर्स हो अगर। अब हम करते हैं स्क्वायर्स गिवन हो, sum of squares, sorry sum of squares of n natural number, first n natural number. Clear. तो इसके लिए हम कौन सा फाइंड करेंगे, जैसे मुझे गिवन है 1 square, 2 square, 3 square, up to so on n square. तो ये इसके लिए हम कौन सा अप्लाई करेंगे, n, n plus 1, 2n plus 1 divide by 6, right. ये सब हम पढ़ चुके हैं, हमारी जो प्रीवियस क्लासेस हैं, छोटी क्लासेस हैं, उन सब में हमने ये फॉर्मूलाज किए हुए हैं अच्छे से। तो I hope आप सबके माइंड में ये सब होंगे। अगर हम बात करें कि सम ऑफ स्क्वायर्स अगर हमें फाइंड करना है तो उसके लिए कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होगा, n into n plus 1 multiply 2n plus 1 और डिवाइड बाय 6। फॉर एग्जाम्पल अगर इन्होंने कहा है कि फर्स्ट 10 नंबर्स हैं उनके स्क्वायर करो और फिर उनका ऐड करो, मतलब 1 square plus 2 square up to so on 10 square तक हमें गिवन है। अब इतना लेंथी कैसे कौन करेगा, राइट। तो इसमें n की वैल्यू क्या है, 10 है। n की वैल्यू 10 मतलब हमें 10 नंबर्स गिवन है, तो कैसे अप्लाई होगा, 10 मल्टीप्लाई 10 प्लस 1 11। चाहे तो आप इसको पूरा पहले लिख सकते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। 10 plus 1 multiply 2 into 10 plus 1 divide by 6। Exam में हमें इतना लंबा नहीं लिखना है, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए है। अगर हम बात करें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 10 multiply 10 plus 1 11 multiply, जब इनको सॉल्व करेंगे 10 इंटू 2 20 बन जाएगा और 20 प्लस 1 21 बन जाएगा, डिवाइड बाय 6। क्लियर? तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे, पहले तो ये 2 के टेबल पे कट होगा, 5 और 3, और ये किसके टेबल पे कट होगा, 3 के टेबल पे, मतलब 5 मल्टीप्लाई 11 मल्टीप्लाई 7, इन तीनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 385, which is our answer. Clear? Exam में हम कैसे करेंगे, हमें पता है 10 नंबर्स गिवन है, 10 मल्टीप्लाई 11 मल्टीप्लाई 2 इंटू 10, मतलब सब ऑर्डरली करेंगे। और ये सब कैसे होगा, प्रैक्टिस के साथ। तो चलिए हमारा नेक्स्ट रूल करते हैं, which is rule number 5। Square कर लिया हमने कि अगर हमें कहा है कि सम ऑफ स्क्वायर्स फाइंड करो। अब हम क्यूब की बात करेंगे। क्यूब का मतलब होता है पावर 3, राइट? तो sum of cubes of first n natural number, sum of cubes of first n natural number. तो पहले n natural numbers का क्यूब गिवन है, फिर उसका सम करना है। अगर हमसे कहा है कि पहले तो क्या होता है, 1 cube 2 cube up to so on n cube तक हमें नंबर गिवन है। तो आपको नेचुरल नंबर का फॉर्मूला याद है, वो कौन सा था, n n plus 1 divide by 2, जिसमें ओनली 1 प्लस 2 प्लस 3 हमें फाइंड करना था। और इसमें हम क्या कर देंगे, उसका स्क्वायर कर देंगे। क्लियर? अगर हमसे हमें गिवन है कि फर्स्ट 5 नंबर है उनका क्यूब करो, फिर उसके बाद उनका सम करो, जैसे 1 cube plus 2 cube up to so on 5 cube, ये हमें फाइंड करना है। तो ये हम कैसे फाइंड करेंगे, इसमें अप्लाई करके n की वैल्यू क्या है 5, n plus 1 मतलब 5 प्लस 1 डिवाइड बाय 2, इसका स्क्वायर, तो 5 मल्टीप्लाई 5 प्लस 1 6 होता है, सॉरी स्क्वायर आएगा यहाँ। तो इसको सॉल्व करेंगे 3, 5 इंटू 3 कितना होता है 15, और 15 का स्क्वायर किसके इक्वल होता है 225 के। क्लियर? तो ये कुछ आइडेंटिटीज हमने की थी, रूल्स किए थे, किसके लिए, काउंटिंग के लिए। 5 रूल्स है, ये 5 के 5 रूल्स आपके लिए बहुत यूजफुल है। एग्जाम में क्वेश्चन इसके साथ रिलेटेड आते हैं, पेपर 1 में बहुत क्वेश्चंस देखने को मिले हैं अभी तक, तो इन सबको अच्छे से कीजिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा इनकी। हम कुछ सम भी सॉल्व करेंगे। उससे पहले आज हम करेंगे डिविजिबिलिटी रूल्स। डिविजिबिलिटी रूल के बारे में आप सबने सुना ही होगा। तो डिविजिबिलिटी रूल की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं 2 का डिविजिबिलिटी रूल।
सीधा डायरेक्टली लिख लीजिए फॉर 2, 2 का डिविजिबिलिटी रूल। अगर हम बात करें डिविजिबिलिटी रूल्स क्या होते हैं, डिविजिबिलिटी रूल्स जब हमें कोई लार्ज नंबर गिवन हो, फॉर एग्जांपल बहुत बड़ा नंबर गिवन है लाइक लाख की फॉर्म में या 10,000 की फॉर्म में, तो उसको हमें चेक करना है कि ये 2 पे डिवाइड होता है या नहीं, 3 पे डिवाइड होता है या नहीं। तो हम वहां पे इतनी लंबी अगर डिवाइड करने बैठेंगे तो हमारा बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो डिविजिबिलिटी रूल को यूज करके हम बड़ी आसानी से ये फाइंड कर सकते हैं कि उस जो नंबर हमें फाइंड करना है वो डिविजिबल है या नहीं। जैसे अगर हम बात करें 2 का डिविजिबिलिटी रूल, सबको पता है कि वो सभी नंबर जिसका इवन नंबर हो, इवन नंबर जो होते हैं वो 2 के साथ डिविजिबल होते हैं। तो हम कह सकते हैं number whose last digit is even, और या फिर क्या हो सकता है, 0 भी हो सकता है, is divisible by 2। मतलब वो नंबर जिसका लास्ट डिजिट या तो इवन है, इवन मतलब 2 के टेबल पे आता है, 2 4 6 8 लाइक this, और या फिर क्या है वो 0 है, तो वो नंबर क्या होगा, 2 का डिविजिबल होगा। चाहे वो नंबर कितना भी बड़ा हो उसको हमें डिवाइड करके चेक करने की जरूरत नहीं है। जैसे 4 6 5 3 7 8। अब इसकी हम बात करें तो ये जो नंबर है ये क्या है, 2 का डिविजिबल है, क्योंकि जो इसका लास्ट डिजिट है वो क्या है, इवन नंबर है। क्लियर? तो 2 का डिविजिबिलिटी रूल हमें क्लियर हो गया। आफ्टर that हम चेक करते हैं 3 का divisibility rule. Second divisibility rule of 3। Divisibility rule of 3 की अगर हम बात करें तो इसमें हम कैसे चेक करेंगे कि जो डिविजिबिलिटी है 3 की वो कैसे होगी, जो हमें नंबर गिवन है उन सबका ऐड कर दिया जाए उसके सारे डिजिट्स का। क्लियर? जैसे पहले हम एग्जांपल लेंगे, आफ्टर that definition लिखेंगे। फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पे कोई नंबर है 4 6 3 5 2। क्लियर? तो इतना लंबा नंबर है, डिवाइड करने के लिए टाइम नहीं, तो कैसे चेक करें, इन सभी डिजिट्स का ऐड कर देते हैं, 4 + 6 + 3 + 5 + 2। जब इनका ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, 10 13, 13 और 5 18, 18 और 2 20। अब ये जो 20 है ये नहीं आता है, किसके टेबल पे नहीं आता है, जो हमारा 3 है। तो ये अगर 3 के साथ डिविजिबल नहीं है तो that's mean ये जो नंबर है ये भी 3 के साथ डिविजिबल नहीं है। क्लियर?
क्लियर? तो इसका मतलब ये नंबर डिविजिबल नहीं है, किसके साथ डिविजिबल नहीं है, 3 के साथ। तो इसका मतलब क्या है, जो भी हमें नंबर गिवन है उनके सभी डिजिट्स का ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद जो भी हमारे पास नंबर आएगा वो किसका डिविजिबल होना चाहिए, 3 का डिविजिबल होना चाहिए। अगर वो नंबर 3 का डिविजिबल नहीं है, मतलब जो हमारा रिक्वायर्ड नंबर है वो भी 3 का डिविजिबल नहीं होगा। अनदर एग्जाम्पल अगर हम लें तो अनदर हम अगर लें तो वो फॉर एग्जाम्पल हमने ये नंबर लिया है, तो इसमें हम क्या करेंगे, ऐड करते हैं सबका 4 + 3 + 2, तो ये हमारे लिए क्या आ जाएगा, +0, सॉरी, तो 4 + 3 7, 7 + 2 9, 9 + 0 9, मतलब 9 जो है वो 3 का डिविजिबल है, 3 के टेबल में आता है। तो मतलब ये जो नंबर है 4032 ये भी क्या होगा, 3 के टेबल पे आएगा, मतलब 3 के साथ पूरा पूरा डिविजिबल होगा। क्लियर? तो अगर हम इसका रूल लिखें तो हम क्या कह सकते हैं, if the sum of the digit is divisible by 3, then the number is also divisible by 3, divisible by 3। Clear? तो ये तो डेफिनेशन जस्ट आपके लिए है, अदरवाइज अगर हमें रूल्स अच्छे अच्छे से क्लियर होगी तो हमें इतना कुछ माइंड में हमें रखने की जरूरत नहीं है। क्लियर? आफ्टर that हम चेक करते हैं हमारा नेक्स्ट 4 डिविजिबिलिटी रूल 4 ऑफ 4। तो डिविजिबिलिटी रूल अगर हम चेक करें 4 के लिए, हमने एक बात हमने माइंड में रखनी है कि 2, 4 और 8 ये तीनों आपस में रिलेटेड हैं। 2 में हमने क्या किया था, ओनली लास्ट 1 डिजिट चेक किया था ये देखने के लिए कि हमारा नंबर डिविजिबल है या नहीं। अब क्या करेंगे, 4 में हम लास्ट 2 डिजिट चेक करेंगे। लास्ट जो 2 डिजिट है, जैसे हमें कोई नंबर गिवन है, यहाँ पे हमें नंबर गिवन है और हमें चेक करना है कि ये 4 के साथ डिविजिबल है या नहीं, तो हम लास्ट 2 डिजिट चेक करेंगे which is 48। 48 को डिवाइड करके देखेंगे 4 के साथ, 1 और 2, मतलब पूरा पूरा डिवाइड हो गया। मतलब अगर लास्ट 2 डिजिट डिविजिबल है 4 के साथ अच्छे से, पूरा विदाउट रिमाइंडर वो अच्छे से सॉल्व हो रहा है, तो मतलब हमारा जो नंबर है वो भी क्या होगा, डिविजिबल बाय 4 होगा। मतलब ये जो सारा नंबर है ये भी क्या है, डिविजिबल बाय 4 है। देखिए 4 equal to 2 multiply 2, 2 को हम कितनी बार रिप्रेजेंट कर रहे हैं, 2 बार, राइट। तो 4 जो है उसके लिए हम कितने डिजिट चेक करेंगे, 2 डिजिट चेक करेंगे। चलिए पहले इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं। If last 2 digits of a number is divisible by 4, then number is also divisible by 4. Clear? Clear? तो चलिए आगे डिस्कस करते हैं नेक्स्ट डिविजिबिलिटी रूल, जो क्या है, रूल 4 5। रूल नंबर 4 होगा और इसमें हम डिविजिबिलिटी चेक करेंगे 5 के लिए। डिविजिबिलिटी रूल 4 5। अब अगर हम 5 की बात करें तो ये चीज सबको क्लियर है कि वो नंबर जिसके लास्ट डिजिट या तो 5 होना चाहिए या फिर 2 होना चाहिए, वो नंबर क्या होता है, 5 का डिविजिबल होता है। अगर इसको याद रखना है तो हम ये भी सोच सकते हैं कि जो हमारा 5 का टेबल है उसमें हम कोई भी नंबर ले लें, उसके पीछे या तो 5 होगा या 0 होगा। मतलब जो नंबर जिसका लास्ट डिजिट या तो 5 हो या फिर 0 हो, वो नंबर क्या होता है, डिविजिबल बाय 5 होता है। For example this is a number, इसका लास्ट डिजिट क्या है, 0 है, मतलब ये नंबर 5 से डिविजिबल होगा। अगर मैं इसे कहूं तो ये नंबर 5 का डिविजिबल नहीं है क्योंकि इसका लास्ट डिजिट ना तो 0 है ना ही 5 है। क्लियर? तो हम कह सकते हैं if the last digit of a number is 5 or 0, then the number is divisible by 5. Easy. तो अगर हमें कोई नंबर गिवन है और हमें चेक करना है कि 5 के साथ डिवाइड होगा या नहीं, जस्ट उसका लास्ट डिजिट हमें देख लेना है और अगर वो 5 और 0 है तो मतलब वो 5 के साथ डिविजिबल है, अदरवाइज नहीं है। चलिए नेक्स्ट चेक करते हैं rule number 5, divisibility rule for 6। अब पहले तो 6 हमें देखना है कि 6 के फैक्टर्स क्या क्या हैं। अब तक हमने जो भी डिविजिबिलिटी रूल्स किए हमने उसमें देखा कि 2 प्राइम नंबर है, 3 is a prime number. अगर हम बात करें 4 की तो 4 भी क्या है, 2 के साथ हमने रिलेट करके उसको पढ़ा, 5 भी प्राइम नंबर है। आगे आ गया 6। अगर हम देखें तो 6 को हम कह सकते हैं कि this is 2 multiply 3, मतलब 6 के फैक्टर्स कौन कौन से बनते हैं, 2 और 3। This is not a prime number, इसके जो फैक्टर्स हैं उसके साथ हम इसको रिलेट करके पढ़ेंगे। जो प्राइम नंबर है उसका अपना डिविजिबिलिटी रूल है, अदरवाइज जो फैक्टर्स के साथ रिलेटेड है हम उसे अच्छे से, जैसे कि 6 का क्या है 2 मल्टीप्लाई 3, मतलब 6 का डिविजिबिलिटी रूल 2 और 3, इसमें दोनों रूल्स अप्लाई किए जाएंगे। जैसे ये नंबर है तो इसमें सबसे पहले चेक करूंगी कि 2 का डिविजिबिलिटी रूल चेक होता है, अप्लाई होता है या नहीं, और 2 का डिविजिबिलिटी रूल इस पे अप्लाई होता है क्योंकि इसका जो लास्ट डिजिट है वो इवन नंबर है, मतलब 2 का डिविजिबिलिटी रूल ये मतलब 2 के साथ पूरा पूरा डिवाइड होता है। आफ्टर that हम चेक करेंगे 3 के साथ। 3 के साथ चेक करने के लिए मैं क्या करूंगी, इन सभी डिजिट्स का ऐड 3 + 7 + 6 + 4 + 2। चलिए इन सबका ऐड करते हैं। 3 + 7 10, 10 + 6 16, 16 + 4 8 20 और 20 + 2 22। अब ये जो नंबर है वो 2 का डिविजिबिलिटी रूल तो अप्लाई होता है इस नंबर पर, पर 3 का जो डिविजिबिलिटी रूल अप्लाई नहीं होता क्योंकि इनका ऐड करके जो नंबर आता है वो 3 का डिविजिबल नहीं है। तो इसका मतलब ये 6 का डिविजिबिलिटी रूल भी नहीं होगा। क्लियर? तो 6 का डिविजिबिलिटी रूल हम कह सकते हैं अगर वो नंबर 2 के साथ भी और 3 के साथ भी डिविजिबल है तो वो नंबर क्या है, 6 का डिविजिबिलिटी रूल भी अप्लाई करेगा। तो हम कह सकते हैं if a number is divisible by 2 and 3 then it is divisible by 6 also। मतलब अगर वो 2 और 3 के साथ डिविजिबल है तो वो 6 के साथ भी डिविजिबल होगा। मतलब जो प्राइम नंबर नहीं है उसके हम फैक्टर्स बनाएंगे और उसके अकॉर्डिंग उनको चेक करेंगे। आगे आगे आपको क्लियर हो जाएगा। चलिए सिक्स रूल करते हैं। 6 के बाद 7 है। 7 का जो रूल है वो बहुत डिफिकल्ट है, उससे अच्छा तो आप उसको डायरेक्टली डिवाइड कर लीजिए, उसमें आप बहुत कंफ्यूज ही होंगे। 7 के बाद हम चेक करते हैं 8 का। 7 का भी करेंगे पर पहले हम जो बाकी इजी वाले रूल्स हैं उनको कंप्लीट कर लेते हैं। तो 8 की बात करेंगे तो डिविजिबिलिटी rule for 8। Divisibility rule for 8, इसमें अगर हम कहें कि <clears throat> जैसे हमने पढ़ा था कि जो 2 है उसमें हम 1 लास्ट डिजिट चेक करते हैं, 4 है इसको मैं लिख सकती हूँ 2 मल्टीप्लाई 2, और इसमें हम कितने लास्ट डिजिट चेक करते हैं, 2 लास्ट डिजिट चेक करते हैं। आफ्टर that 8 है, 8 को मैं लिख सकती हूँ 2 2 और 2, मतलब इसके फैक्टर्स जो हैं 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 बनेंगे। और अगर हम इन तीनों के फैक्टर्स की बात करें तो कितने 2 हैं, 3, और इसका मतलब क्या है, हम इसमें लास्ट 3 डिजिट को चेक करेंगे। अब इससे रिलेट करके और थोड़ा आगे बढ़े, अगर 16 की मैं बात करूँ तो इसमें हमारे पास जो फैक्टर्स हैं उसमें हम 4 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे 2 को, मतलब अगर हमें 16 का डिविजिबिलिटी रूल चेक करना है तो नंबर जितना भी मर्जी बड़ा हो उसके ओनली 4 लास्ट डिजिट को हम चेक कर सकते हैं कि वो 16 के साथ डिविजिबल है या नहीं। अगर हम थोड़ा आगे बढ़े 32, तो इसमें क्या हो जाएगा, 2 की जो काउंटिंग है वो 5 हो जाएगी, मतलब हम last 5 digit up to so on, ऐसी ये जो रूल है वो कंटिन्यू चलता रहता है। तो हम ये तीनों करेंगे, ये तो आपको अच्छे से क्लियर हो ही गया कि आगे आगे नंबर अगर उनके फैक्टर्स देखेंगे उसके अकॉर्डिंग उनको सॉल्व करेंगे। तो 8 का अगर हम चेक करें कि 8 में हमने कितने लास्ट डिजिट को चेक करना है, 3 लास्ट डिजिट को। तो 3 लास्ट डिजिट कौन कौन से हैं, जैसे कोई भी नंबर ले लीजिए आप, यहाँ पे मैंने 3 लास्ट डिजिट जो लिए हैं, सॉरी नंबर लिया है, उसके जो 3 लास्ट डिजिट हैं वो कौन से हैं, 48 8। इन तीनों को ओनली मैं डिवाइड करके देखूंगी। इन तीनों को जब मैंने डिवाइड किया तो मेरे पास क्या आ गया, सबसे पहले तो 6 पे जाएगा, आफ्टर that 1 पे जाएगा, मतलब ये मेरे पास पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, मतलब जो नंबर है वो भी क्या होगा, डिविजिबल बाय 8 होगा। क्लियर। तो इसमें हम डेफिनेशन क्या लिखेंगे, if last 3 digits of a number is divisible then the number is also divisible by 8। Clear? मतलब अगर कोई नंबर अगर उसके 3 डिजिट लास्ट वाले डिविजिबल होते हैं 8 के साथ, मतलब वो पूरा का पूरा नंबर भी क्या होगा, डिविजिबल बाय 8 रहने वाला है। क्लियर? तो चलिए आगे हम चेक करते हैं डिविजिबिलिटी रूल फॉर 9। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। हमारा जो नेक्स्ट रूल है वो है divisibility rule for 9। Divisibility Rule for 9, जिसमें मैंने आपको कहा था कि 2, 4 एंड 8 ये आपस में रिलेटेड होते हैं, वैसे 3 और 9 भी रिलेटेड होते हैं। हम 3 का डिविजिबिलिटी रूल कैसे चेक करते हैं, सभी डिजिट्स का ऐड करके, बिल्कुल सेम वे से हम 9 का डिविजिबिलिटी रूल भी चेक करेंगे। जो हमारे डिजिट्स हैं उनका ऐड किया जाएगा, ऐड करके जो भी हमारे पास आंसर आएगा, अगर वो 9 के टेबल पे आता है, मतलब 9 का डिविजिबल है, तो जो हमारा नंबर है वो भी क्या होगा, 9 से डिविजिबल होगा। क्लियर। जैसे हमारे पास कोई भी नंबर गिवन है, एंड नंबर is there, इनमें इसमें हम क्या करेंगे, सभी नंबर्स का ऐड करेंगे। 3 + 2 + 7 + 5 + 6। चलिए ऐड करते हैं। 3 + 2 5, 5 + 7 12, 12 + 5 17, 17 + 6 23। तो 23 हमारे पास जो 9 के टेबल पे नहीं आता, मतलब 9 से डिविजिबल नहीं है, मतलब जो नंबर हमारा गिवन है वो भी 9 का डिविजिबल नहीं है। क्लियर। तो इसके लिए हम क्या लिख सकते हैं, if the sum of digits of a number is divisible by 9, then the number is also divisible by 9. Clear? अगर कोई नंबर जो जिसका अगर हम सम करें, डिजिट्स का सम करें, तो अगर वो 9 से डिविजिबल है तो उसका मतलब जो नंबर है वो भी किसका डिविजिबल होगा, 9 का। मतलब 3 और 9 दोनों के लिए सेम डिविजिबिलिटी रूल है। आगे कंटिन्यू करते हैं, divisibility rule for 10। Divisibility rule for 10। 10 में सबको क्लियर है, सबको अच्छे से पता है कि वो नंबर जिसका लास्ट डिजिट 0 है वो नंबर किसका डिविजिबल होगा, 10 का डिविजिबल होगा। क्लियर। अगर लास्ट नंबर 0 नहीं है तो वो नंबर 10 का डिविजिबल नहीं होगा। जैसे this number is divisible by 10, क्योंकि इसका लास्ट डिजिट जो है वो क्या है, 0 है। If the last digit of a number is 0, then the number is divisible by 10। Clear? ये डिविजिबिलिटी रूल जो हमने आज किए हैं, तो कल इनको कंटिन्यू करेंगे। कुछ 11 का रह गया, उसके बाद ये भी देखेंगे कि 12, 13 इन सब का डिविजिबिलिटी हम कैसे चेक कर सकते हैं। तो पहले इनको कवर करेंगे। 10 तक हमने आज डिविजिबिलिटी रूल किए हैं और उससे पहले हमने कुछ कंटिन्यूस जो मेथड्स हैं कि कंटिन्यूसली हमें नंबर्स गिवन है, उनको अगर हमने सम फाइंड करना है, इवन नंबर्स का सम फाइंड करना है, तो वो हम कैसे कर सकते हैं, मतलब rules on the counting numbers वो हमने क्लियर किए हैं। 5 रूल्स ऑफ काउंटिंग नंबर्स थे। अगर हम उसको ऑरली पढ़ें कि आज हमने क्या किया, तो पहले था कि अगर लगातार एन नेचुरल नंबर्स हैं, जैसे 1 + 2 + 3 अप टू n, तो इसके लिए हमारे पास क्या है, n n + 1 divide by 2। Clear? Second, अगर हम बात करें कि अगर वो नंबर जिसमें ओनली ऑड नंबर्स हों, जैसे 1 + 3 + 5 अप टू सो ऑन, जितने भी हमें गिवन है एन ऑड नंबर्स गिवन है, उसमें अगर हम फाइंड करें तो एन स्क्वायर, उससे हम क्या फाइंड कर सकते हैं, ऑड नंबर्स का सम। थर्ड हमने पढ़ा था इवन नंबर्स के लिए 2 + 4 + 6 अप टू n numbers का ऐड, तो इसे हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, n n + 1। Fourth हमारा था स्क्वायर, अगर हमें गिवन है 1 square plus 2 square up to so on n square, तो इसके लिए हम कौन सा मेथड अप्लाई करते हैं, n n plus 1 2n plus 1 divide by 6। And last one ये है क्यूब, अगर हमें गिवन है 1 cube 2 cube up to so on n cube, तो इसी मेथड का जब हम स्क्वायर कर देंगे, जैसे n n plus 1 divide by 2, इसका स्क्वायर फाइंड करके हम क्या कर सकते हैं, the sum of the cubes of the number. Clear? तो ये आज हमने क्लियर किया। कल कंटिन्यू करेंगे हमारे डिविजिबिलिटी रूल्स को, आफ्टर that कुछ सम भी हम उसके सॉल्व करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।